जय हिंद दोस्तों, छः महीने के लंबे शीतकालीन अवकाश के बाद चार धाम यात्रा शुरू होने जा रही है, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन की शुरुआत हो चुकी है। अक्षय तृतीया 22 अप्रैल को माँ यमुनोत्री जी के कपाट खुल रही है। अगर आप भी इस वर्ष चार धाम की यात्रा में माँ यमुनोत्री मंदिर जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर। चार धाम यात्रा में सबसे पहले माँ यमुनोत्री जी का दर्शन करना चाहिए, ऐसा कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम yamunotri धाम कैसे जाएं, कब जाएं और बस कहाँ मिलेगी इत्यादि सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में देंगे। आज तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। यमुनोत्री धाम जाने के लिए आपको दो रात और तीन दिन का समय लगेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले हरिद्वार, ऋषिकेश या देहरादून ट्रेन बाय या बस आना होगा। यहाँ से आपको यहाँ से आपको बरकोट या गुप्तकाशी या जानकी चट्टी के लिए बस मिल जाएगी, या चाहे तो आप टैक्सी भी ले सकते हैं। दोस्तों, जानकी चट्टी तक हरिद्वार से बस की भाड़ा सात सौ रुपया से लेकर आठ सौ रुपया है, जिसकी दूरी दो सौ साठ किलोमीटर के आसपास है और टैक्सी आपको आठ से दस हज़ार रुपया में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप जानकी चट्टी में रुकते हैं तो यहाँ से माँ यमुनोत्री की छः किलोमीटर की ट्रैकिंग है। अगर आपको बस गुप्तकाशी या अगर दो अगर आपको बरकोट या गुप्तकाशी के लिए बस मिलती है तो आप यहाँ पर भी रुक सकते हैं, क्योंकि यह यहाँ gangotri धाम का सबसे नज़दीकी और बड़ा शहर है। यहाँ पर आप नाइट स्टे करके सुबह में बरकोट से 45 किलोमीटर की दूरी आप सुबह में जानकी चट्टी के लिए 45 किलोमीटर की यात्रा करके आप जानकी चट्टी पहुंचकर वहां से आप 6 किलोमीटर की ट्रैकिंग कर सकते हैं। दोस्तों, आप जिस दिन हरिद्वार या ऋषिकेश या देहरादून से आते हैं तो आप यहाँ पर वन नाइट का स्टे करने के बाद आपको सुबह में माँ gangotri के लिए जानकी चट्टी से छः किलोमीटर की ट्रैकिंग करनी है। उस दिन आपको पूजा अर्चना कर लेना है और पूजा अर्चना करने के बाद आप उसी दिन छः किलोमीटर की ट्रैकिंग करने के बाद आप बरकोट या जानकी चट्टी में रुक सकते हैं। दोस्तों, आपको बरकोट या जानकी चट्टी में होटल मिल जाएगी, जिसमें कि भाड़ा आपको एक हज़ार से लेकर तीन हज़ार के आसपास अच्छे होटल मिल जाएगी। आप यहाँ पर नाइट नाइट स्टे करके सुबह में आप।
हरिद्वार के लिए प्रस्थान कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको खाना अच्छी मिल जाएगी, जिसमें कि एक सौ से लेकर दो सौ रुपया में पर प्लेट। दोस्तों, yamunotri धाम प्राकृतिक नज़ारों से भरपूर है। यहाँ पर चारों तरफ हरियाली, पहाड़, शांतिनुमा माहौल है। यहाँ पर आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। ट्रैकिंग करने के बाद आप यहाँ पर बहुत सारे दर्शनीय स्थल हैं, जैसे कि सूर्य मंदिर, दिव्य शिला, हनुमान चट्टी में आप बहुत सारे प्राचीन मंदिर है, वहाँ पर आप दर्शन कर सकते हैं। यहाँ पर सब ऋषि कुंड भी है इत्यादि बहुत सारी जगह है जहाँ पर आप।